देवियों और सोजोनों मैं आप सब को परियावरों सोरख्षण की दिशा में किये जा रहे इस सारानियों प्रयास के लिए सुबकाबनाय देती हूँ आज जलोबाई परिवत्तन की गंभिर समस्या हम सब के सामने है कुछ दिन पहले हीट वेप के बिनासकारी प्रभाप हमने देखे कहीं अनेग लोगों की मृत्तु हो गई है और कहीं जंगलों में भयोंक और आग फेल गई थी इस चुनोती के हानी का रगप्रभाप देश और दुनिया में समाज, अर्थवेवस्ता, लोगों के स्वास्त और प्रयावरण समंधी सभी छेत्र में दिखाए दे रही है इनसे विकास की गत्ती पर तो असर पड़ता ही है साथ ही विफिन्न चेत्र में केई अपदाएं भी सामने आती है इसलिए ए अती आवश्यक है कि सामुहिक प्रयासों के द्वारा एसे मजबूत और स्थाई समाधान खोजे जाए जो जोलवाई परिवर्तन की चुनोती का सामना करने में स्वायों को आज 200 स्थर पर अनेक एसे नितियां वनाई जा रही है और एसे कार्योक्रम लागू किये जा रही है जो परियावरों के हीत में है और स्थाई विकास को बढ़ावा दे रही है इस दिशा में अनेक प्रयास हो रही है लेकिन हमें हार स्टोर्फ और हार चेत्रों में अनेक कदम उठाने पड़ेंगे इसी दिशा में एक महत्तोपुन प्रयास है पेड लगाना पेडों के जरिये प्रुथी सांस लेती है पेड अक्सिजन प्रदान करके बायू के गुणबत्ता में सुधार करते हैं। पानी और मिट्टी का सोरक्षन करते हैं और बन्यो जिवन को भी आसरय देते हैं। मैं देशबासियों से अग्रह करते हूँ कि वे कम से कम एक पेड जरूर लगाएं। अगर देश के क्रोरों लोग पेड लगाएंगे तो प्रियाबरों सोरक्षन के लिए ये बहुत प्रभावी सिध्ध होगा। ये प्रुथी के प्रती हार व्यक्ति, हार समुदाय की आईए हम सोब कम से कम एक एक पेड अवस्य लगाएं और उनकी देखवाल करने की भी जिमिदारी लें। आज हम जो भी पेड लगाएंगे ओ हमारे आने वाली पिडियों के बहतर भविश्यों की दिशा में एक महत्तो पुण जगदान होगा। मैं इस पोहल के लिए पुन आप सोब की सरहाना काती हों। एसे महत्तो पुण विश्यों के सम्मंधों में एक जुड होना और समाधान की और बढ़ना अत्यनत प्रसंग सन्य है। मुझे आशा है कि एसे ब्रयास हमारे देश के सभी लोग विशेशकार बच्चों और जुबाओं को प्रियाबरन सोरक् करेंगे। मैं सस्थ, हरीत और उज्जल भविश्यों के लिए आप सोब को सुबकामनाय देती हों। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।